हेलो दोस्तों welcome to our channel आज हम बनाने वाले हैं रागी का सूप। रागी में ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम मात्रा में पाया जाता है, जो डाइजेशन के लिए हेल्पफुल होता है और डायबिटिक्स पेशेंट भी उसे कंज्यूम कर सकते हैं। अगर आप डाइट में हैं तो ये रेसिपी ज़रूर आपके लिए। तो चलिए देर नहीं करते हैं, रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने एक मिट्टी का पैन लिया, इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून जितना बटर। जैसे बटर मेल्ट हो जाता है, हम इसमें डालेंगे आधा कप जितना लंबा लंबा कटा हुआ पत्ता गोभी। गोभी को हल्का सा एक बार भून लेंगे और तुरंत ही हम इसमें डाल देंगे आधा कप जितना बारीक कटा हुआ बीन्स। अब हम इन दोनों सब्जियों को एक मिनट के लिए हाई फ्लेम में अच्छे से भून लेंगे। हमें इन दोनों सब्जियों को तब तक भूनना है जब तक गोभी का कलर हल्का सा ब्राउन न होने लगे। अब हम इसमें डालेंगे वन एथ कप जितना हरा शिमला मिर्च, वन एथ कप जितना पीला शिमला मिर्च, वन एथ कप जितना लाल शिमला मिर्च। नमक स्वाद अनुसार अपने पसंद के हिसाब से सब्ज़ी को कम ज़्यादा कर सकते हो। One eight teaspoon white pepper powder डालेंगे। अब हम इन सारे सब्जियों को 10 से 15 मिनट के लिए हाई फ्लेम में एक बार अच्छे से भून लेंगे। स्टर फ्राई किया हुआ वेजिटेबल्स को दूसरे पैन में निकालेंगे और उसी पैन में अब हम डालेंगे दो टेबल स्पून जितना बटर। जैसे ही बटर मेल्ट हो जाता है हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून जितना रागी पाउडर। धीमे आंच में इस मिश्रण को हम लगातार चलाते रहेंगे। यहाँ पे हमें ध्यान रखना, हम इस मिश्रण को अच्छे से पकाएँगे जब तक ये एकदम एरी, लाइट, फ्लफी और बबली न हो जाए। ये एकदम इंपॉर्टेंट स्टेप है दोस्तों, यहाँ पे आपको ध्यान रखना है ये रागी का मिश्रण घी में या बटर में अच्छे से भुनना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें इतने सारे बबल्स आ गए और रागी का कलर लाइट हो गया है। इसका मतलब ये मिश्रण अच्छे से भून चुका है। अब हम इसको एक बार मिला लेंगे। इस रागी के मिश्रण में हम डालेंगे एक लीटर जितना पानी। जितना सूप के लिए चाहिए उतना ही नमक डालेंगे और इसमें डालेंगे वन फोर टी स्पून जितना काली मिर्च पाउडर। अब हम इस मिश्रण को लगातार चलाते रहेंगे जब तक इसमें बॉईल ना आ जाए। जिसे इसमें अच्छे से उबाल आने लगे, यहाँ पे आप देख सकते हो सूप थिक होने लग रहा है। जो वेजी हमने सौटे करके रखे थे वो सारे वेजीज को हम इस सूप में डाल देंगे। अब हम इस सूप को एक दो बार लगातार चलाते रहेंगे और इसे एक बार अच्छे से बॉईल आने देंगे। अगर हम वेजीज को ऐसे ही सौटे कर देंगे नमक और काली मिर्च के बगैर तो उसमें फ्लेवर नहीं आएगा। इसके लिए हम सीजनिंग दो बार डाल रहे हैं। फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें हम डालेंगे बारीक कटी हुई धनिया पत्ती। बिना ऑनियन, बिना गार्लिक, बिना जिंजर का भी ये सूप एकदम ऑसम टेस्ट करेगा। मेरे कहने पे इसी तरह आप सूप को ट्राई करके देखिए। आपकी सूप की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से रहनी चाहिए। अगर आप सूप को बहुत ज्यादा गाढ़ा बना दोगे तो आप पी नहीं पाओगे, वही बहुत ज्यादा पतला बना दोगे इसका फ्लेवर नहीं आएगा। चलिए दोस्तों, अब हम इस सूप को सर्व करते हैं। मैं आपको गारंटी देती हूँ ये सूप ऑसम टेस्ट करेगा क्योंकि हमने इसको मिट्टी के बर्तन में बनाया है। सूप के ऊपर फिर से हल्का सा कोरिएंडर लीव्स को स्प्रिंकल करेंगे। उसी के साथ अगर आप चाहते हो तो इसके ऊपर लेमन स्क्वीज करके एंजॉय कर सकते हो। और हाँ दोस्तों, कच्ची केरी के साथ रागी का सूप एंजॉय करके देखिए, मजा दुगना हो जाएगा सूप का। ठंडी के मौसम में इस गर्मा गर्म सूप को आप जरूर ट्राई कीजिए। कमेंट्स में इमोजी डाल के मुझे बताइए कि आपको ये सूप की रेसिपी कैसी लगी। See in the next recipe. Take care and bye.